हरे कृष्णा, राधे राधे दोस्तों। हर साल वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि पर Akshaya tritiya मनाई जाती है। इस साल वैशाख माह की शुक्ल पक्ष की तृतीया 10 मई 2024 को है। इस दिन धन की देवी माँ लक्ष्मी जी की पूजा अर्चना की जाती है। धार्मिक मत है कि Akshaya tritiya पर माँ लक्ष्मी जी की पूजा करने से सुख और सौभाग्य में वृद्धि होती है, साथ ही माँ लक्ष्मी जी की कृपा बरसती है। इस दिन सोना खरीदना बेहद शुभ होता है। Akshaya tritiya पर स्वर्ण आभूषणों की खरीदारी करनी चाहिए। इसी दिन कोई भी आप मांगलिक कार्य करते हैं तो उसका फल आपको अक्षय मिलता है। इस दिन व्रत कथा भी जरूर पढ़नी चाहिए। Akshaya tritiya की पूजा विधि भी हमारे चैनल पर है, वहां पर जाकर आप Akshayatritiyaki पूजा विधि देख सकते हैं। इस वीडियो में हम आपसे Akshayatritiyaki Katha सुना रहे हैं। कथा के अनुसार द्वापर युग में पांडवों को लंबे समय तक राज्य से बाहर रहना पड़ा। एक बार पांडव अज्ञातवास में थे। दुर्वासा ऋषि ने अपने शिष्यों के हाथ संदेश भिजवाया कि वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को वे अपने शिष्यों के साथ भोजन करने के लिए पांडवों के घर पधारने वाले हैं। दुर्वासा ऋषि के शिष्य यह संदेश लेकर थोड़ी देर से पहुंचे, जब पांडव भोजन ग्रहण कर चुके थे। यह संदेश पाकर पांडव बहुत ही चिंतित हो गए, क्योंकि उनके पास अब कोई भी भोजन नहीं था। सारा भोजन समाप्त हो चुका था। रसोई घर में अब भोजन भी नहीं था। ऐसी स्थिति में ऋषि दुर्वासा अपने शिष्यों के साथ पधारेंगे तो वह उन्हें कैसे भोजन कराएंगे, यह चिंता उन्हें सता रही थी। तभी ऋषि दुर्वासा के गुस्से से सभी चिंतित थे, क्योंकि ऋषि दुर्वासा बहुत ही गुस्से वाले ऋषि थे। उनके शाप से उन्हें डर लग रहा था। अगर भोजन नहीं मिला तो ऋषि दुर्वासा पांडवों को शाप दे सकते थे। उस समय द्रौपदी ने जगत के पालनहार भगवान श्री कृष्ण जी से सहायता हेतु प्रार्थना की। यह जानकर भगवान श्री कृष्ण पांडवों के अज्ञातवास वाले घर में आए। उस समय भगवान कृष्ण ने भोजन के पात्र में एक चावल पड़ा देखा। मुरली मनोहर ने चावल उठाकर ग्रहण कर लिया। उससे भोजन पात्र उसी समय अक्षय पात्र में बदल गया, यानी अक्षय जिसमें कभी भी भोजन समाप्त ना हो, ऐसा पात्र बन गया। उस पात्र से जितना चाहे भोजन ले सकते थे।
उसके बाद जब ऋषि दुर्वासा अपने शिष्यों के साथ पांडवों के घर पधारे, उस समय द्रौपदी ने उस अक्षय पात्र से सभी को बहुत अच्छे से भोजन कराया, लेकिन अन्न किसी भी समय कम नहीं पड़ा। सभी उस भोजन से अत्यंत तृप्त हुए। वह भोजन बहुत ही स्वादिष्ट था। उस दिन वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि थी, इसीलिए इस दिन को अक्षय तृतीया के रूप में वर्षों से मनाया जाता है। यह दिन अक्षय तृतीया के नाम से जाना जाता है। भगवान श्री कृष्ण जी ने स्वयं कहा है, जो भी इस दिन कोई भी चीज़ खरीदते हैं, मांगलिक कार्य करते हैं, उसका कभी क्षय नहीं होता, यानी उसकी कभी भी कोई कमी नहीं होती। इस दिन से ही आप गृह प्रवेश, शादी विवाह, कोई भी मंगलिक कार्य बिना मुहूर्त निकलवाए ही कर सकते हैं, क्योंकि यह अबूझ मुहूर्त है और इस दिन कोई भी मांगलिक कार्य करते हैं तो उसका फल बहुत ही अधिक मिलता है। और इस दिन दान करना, खरीदारी करना भी बहुत शुभ होता है। जितना अधिक हम दान करते हैं उतना ही हमारे धन में वृद्धि होती है। और इस दिन घर में यदि आप कोई भी शुभ चीज़ लेकर आते हैं तो वो हमारे घर में कई गुना बरकत देता है। इसीलिए मित्रों, अक्षय तृतीया पर खरीदारी करनी चाहिए। सोना, चांदी, अनाज इस तरह की खरीदारी करें और इस दिन दान भी करें। आप सोना चांदी नहीं दान कर सकते तो अनाज अवश्य ही दान करें और जल का दान अवश्य ही करें। मिट्टी के घड़े को जल से भरकर उसके ऊपर दक्षिणा और फल रखकर पंडित जी को अवश्य ही देकर आएँ। इससे भी आपके जीवन में सुख समृद्धि मिलती है। साथ ही इस दिन चने की दाल और जौ, धनिया खरीदना भी बहुत ही शुभ होता है। इस तरह से मित्रों, Akshaya tritiya पर इन सब चीज़ों को खरीद कर और दान करके आप अक्षय फल की प्राप्ति कर सकती हैं। आशा है आपको Akshayatritiyaki की यह जानकारी और कथा अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को इसी तरह की और जानकारी के लिए जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें।